हलो एविवान, वेलकम बैक टू वेपी आर स्टुडियो तो आज हम क्या बनाने वाले हैं? तो आज हम एक बनाने वाले हैं लंच पैग मुझे जुरुरत थी पारस के लिए एक लंच पैग की जो पहले वाला लंच पैग था वो छोटा हो चुका था उसमें टिप में नहीं आ रही थे इतने तो मैंने अपने घर में रखे हुई पुरानी जिन्स से एक बनाया है प्यारा सा लंच पैग तो आप अपनी चोईस से बना सकते हैं कुछ और डिजाइन भी डालना चाहें तो डाल सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं लंच पैग कैसे बनाएंगे तो उसके लिए चाहिए हमें अपनी एक कोई भी पुरानी जिन्स जो आप यूस नहीं करते हों तो हम उसको पहले हम जो उपर वाला पार्ट है उसको हम कट करके अलग रखतेंगे इससे हम अपने जो बैग है उसकी बैल्ट बनाएंगे तो इसको हम साइड में अलग रख देते हैं बेसिकली हमें जो लैक पार्ट है वह भी चाहिए तो आप पहले जीन्स को उल्टा कर लेंगे तो अब हम क्या करेंगे जो हमने स्टीचिंग का पार्ट है जहां पर हमारी डैनिम स्टिच हुई है उस पार्ट को हम कट कर देंगे आप same दूसरे पार्ट को भी मैंसे cut करेंगे और दोनों को एक दूसरे पर रखते हुए दोनों पार्ट को रखते हुए उसको एक shape देने के लिए सबसे पहले नीचे का हम पार्ट हलका सा cut कर देंगे ताकि वो straight line आजाए अब आप देखेंगे दोनों denim के पार्ट उल्टे रखे हुए है अब हमने क्या करना है हमने जितना भी आप पार्ट square में ले सकते हैं यानि जिसको हम straight cut कर सकते हैं उतना लेंगे तो मैंने जो beach का stitching पार्ट था उसको side में रखते हुए यहां से 3 इंच और वहां से 6 इंच का मुझे measure मिला मैंने वो ले लिया आप चाहें तो आप अपने according भी कर सकते हैं आपको सरफ इतना ध्यान में रखना है जितना भी आप पार्ट अपना cover कर सकते हैं उतना आप कर लीजे तो मैं अब यह cut कर दूँगी दोनों पार्ट को scissor के आप से cutting करकर आप देखेंगे मुझे दो पार्ट मिल चुके हैं अब इन दोनों पार्ट को आपस में जोड़ दूँगी यानि stitch कर दूँगी मैं अपनी machine लेकर यह दोनों पार अब मैं stitch कर देते हूं हम 14 नंबर का needle यूज करते हैं लेकिन denim पे हम 16 नंबर का needle यूज करते हैं अगर आपका denim बतला है तो 14 नंबर भी चलेगा आदरवाइस आप 16 नंबर का needle यूज कीजे अब आप देखेंगे कि यह same मैंने cut करके यहाँ पर stitch किया था ना अब जो denim पे design होते हैं यानि back side नहीं front में same जो हमने stitch लगाया था उसके उपर एक stitch और देदूगी ताकि वो pattern भी similar हो जाए और हमारा कपड़ा और मजबूत हो जाए क्योंकि stitching पे अगर हम दो stitch देदेते हैं तो वहाँ से वो कपड़ा मजबूत हो जाता है तो वहाँ से वो slide जो हमारी खुल जाती है खुलने के chances नहीं रहते हैं तो यह हमारा बाट ready हो गया अब एक यह बड़ा piece ready है हमारे पास तो आप देखेंगी कि यह बड़ा piece हमारा ready हो चुका है तो मैंने इसके उपर मेरा plastic sheet रखा था वो लगाया मेरे husband की पुरानी shirt है मैं इसी के उपर यह plastic sheet के उपर भी यह कपड़ा लगा दूँगी shirt को काटके मैंने लगा दिया तो आप पहले इसके चारू तरफ यहाँ पर ऐसे stitching कर देंगे अब मैंने back का size देखा कि पुराना back कितना था और मुझे यह कितना बड़ा करना है तो मैंने नीचे के दो corners same size पे cut किये मैंने तीन दिन inch का लिया है तो अब मैं यहाँ पर यह stitch कर दूँगी और यह मैंने जो छोटे छोटे टुकड़े थे उनको जोड़ा और मैं इन जोड़कर इन दोनों को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक belt बना रही हूँ जो हमारे back पे belt use होगी अब यह belt को मैं back के उपर आले edge पर रखकर यहाँ हम stitch लगा रहे हैं जो उपर का part है उधर ही मैंने बीच में 33 inch का gap छोड़कर हमने यह belt लगा दी है तो आप देखेंगे दोनों side मैंने ऐसे ही किया अब हम यह part यहाँ से stitch कर देंगे यह दोनों corner मैं यहाँ से stitch कर दूँगे कर दोन जाद रहाँ रहाँ कर दोन कर दो दुआँ कर दोन सेम जब स्टिच करने के बाद जो नीचे वाला बॉक्स है हम उसको भी स्टिच कर देंगे यानि जो नीचे का पूरा पार्ट था जो हमारा ओपन था हमने उसको चारो तरफ से सिलकर बंद कर दिया है जो हमारा उपर वाला पार्ट है सिर्फ वही उपन रहेगा बाकि हमारा बंद कर देंगे हम पूरे बार्ट को और कोशिश करें कि आप दो दो स्टिच दीजिएगा वही बात जो मैंने आपको पहले की थी उससे हमारे बैक थोड़ा मजबूत हो जाएगा और स्टिचिंग खुलने के कोई भी चांस नहीं रहेंगे अब मैं आपको बैक को सिधा करके दिखाती हूँ अगर आप चाहें तो इसको ऐसे अगर आप कोई हम लोग कई बार मार्केट में सब्दी लेने जाते हैं आप इसी तरह से एक बड़ा बैक बना सकते हैं अब हमारे को लगाना है चेन तो हमने क्या किया दो जो सेम पार्ट ह हमारा उपर से कट हुआ था है ऊधर मैंने चेन लगाया और ये बैक के उपर मैं अब चैन लगा दूँगे चैन लगाते समय बैक को हम उलटा कर देते हैं और चैन का इंदर वाला पार्ट है उसको भी उलटा रखकर हम चार्ओ तरफ इसको स्टिच कर देंगे और बाद में हम खोल के देखेंगे तो हमारा बैग एकदम रेडी है बट बहुत सिंपल है तो थोड़ा बच्चों का बैग इतना भी सिंपल हमें नहीं पसंद आता तो हम इस पे हम थोड़ी सी हम हम पेंटिंग करें हैं आप चाहें तो उस पर कढ़ाई कर सकते हैं आप कुछ और भी करना चाहें तो कर सकते हैं आप पाइपी लगा सकते हैं है ना आप लेसिस गर्ल्स हैं तो लेसिस लगा सकते हैं तो मेरे बेटे का है तो मैं यहाँ पर उसको म्यूजिक पसंद है तो मैं इस तरह से music course दिख दूँगी और यह हमारा painting करके ready हो जाएगा तो मेरा bag ready है तो आप देख सकते हैं इसमें इतना space है कि मैं अपना इसको बहुत सारे प्रिफिन भी देने के बावजूद इसमें जगा बाकी है तो bag ready है कल लेके जाएगा बारस ये bag अपने school अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक कीजेगा and subscribe my channel thank you